हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज हम 27 October की करंट अफेयर पढ़ने वाले हैं और जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे उनके बारे में हम जानेंगे। और ये आज का हमारा 196वां सेशन है, इसमें हम टॉप 12 क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं और इसकी जो PDF है वो आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी और आप हमारे चैनल Cool Techniques पर यह वीडियो देख रहे हैं। तो चलिए फिर हम आज की वीडियो शुरू करते हैं और आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। जो Telegram चैनल है उसका नाम क्या है, CT current affair, ठीक है ना। यहाँ पर आपको जो मंथ की करंट अफेयर होती है वो भी मिल जाती है और साथ ही साथ में यहाँ पर जो है करंट अफेयर का टेस्ट भी होता है, ठीक है ना। देखिए रियलमी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हैं रियलमी के नए ब्रांड एम्बेसडर और इनका नाम क्या है, के एल राहुल, के एल राहुल, ठीक है ना। ये कौन है, ये भारतीय क्रिकेट टीम का एक हिस्सा है, ठीक है ना। ये भारतीय क्रिकेट टीम में बैट्समैन है, ठीक है। तो इससे पहले रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर कौन थे, आप इनकी फ़ोटो यहाँ पर देख सकते हैं, सलमान खान। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय नौसेना के कमांडर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है, ठीक है ना। तो जो भारतीय नौसेना के यहाँ पर जितने भी जो जवान हैं तो उनके लिए सम्मेलन किया गया है और सम्मेलन का नाम क्या है, कमांडर सम्मेलन 2021। तो कमांडर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया है, तो इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली के अंदर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी भारतीय नौसेना के प्रमुख हैं और जो उप प्रमुख हैं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है, ठीक है ना। तो ये भी वन लाइनर क्वेश्चन है और इसमें हमें कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है। बाकी इसका आप संस्करण याद कर सकते हो, इसका इस साल दूसरा संस्करण हुआ है। चलिए फिर हम भारतीय नौसेना के बारे में जान लेते हैं, इंडियन नेवी के बारे में। तो सबसे पहले हम इसमें जानेंगे इंडियन आर्मी के बारे में, तो यानी कि थल सेना, आर्मी यानी थल सेना, क्योंकि सबसे पहले जो स्थापना की गई थी वो इंडियन आर्मी की की गई थी। और इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल अट्ठारह सौ पचानवे में, एक अप्रैल अट्ठारह सौ पचानवे में, ठीक है ना, ये इसकी स्थापना हुई थी। और यह अपना जो आर्मी डे होता है वह कब होता है, तो आर्मी डे होता है पंद्रह जनवरी को, पंद्रह जनवरी, ठीक है ना। तो जैसे ही साल की शुरुआत होती है तो पंद्रह जनवरी को ही आर्मी दिवस मनाया जाता है। तो यह सबसे साल के शुरू में ही मनाया जाता है, तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं। और जो इंडियन आर्मी है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है, ठीक है, न्यू दिल्ली। और इसके आर्मी के प्रमुख कौन है, तो इनका नाम है मनोज मुकुंद नरवाने, एम एम नरवाने, ठीक है ना। और इसमें आप इसके जो उप प्रमुख है इनका भी नाम याद कर सकते हैं। जो इंडियन आर्मी के उप प्रमुख है उनका नाम क्या है, चंडी प्रसाद मोहंती, चंडी प्रसाद मोहंती, ठीक है। चलिए अब हम किसके बारे में जान लेते हैं, अब हम जान लेते हैं इंडियन एयरफोर्स के बारे में, क्योंकि एयरफोर्स की स्थापना इसके बाद की गई थी, एयरफोर्स यानी वायु सेना। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 8 October 1932 को, 8 October 1932 को। और यह अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? यह 8 October को ही अपना स्थापना दिवस मनाता है, 8 October को, ठीक है ना। इसमें और इसमें डिफरेंट है। इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और जो है एयरफोर्स के जो चीफ हैं वो कौन है? तो इनका नाम है विवेक राम चौधरी, विवेक राम चौधरी। और हाल ही में एयरफोर्स के जो है उप प्रमुख कौन बने हैं, यानी वाइस चीफ कौन बने हैं? तो इनका नाम है संदीप सिंह, ठीक है ना। आप इनका भी नाम याद कर सकते हैं, संदीप सिंह, ठीक है ना। तो ये प्रमुख है और ये हैं उप प्रमुख दोनों के लिए। अब हम जान लेते हैं भारतीय नौसेना के बारे में। तो इसकी स्थापना जो है सबसे बाद में की गई है इंडियन नेवी की। और इसकी स्थापना कब की गई है? इसकी स्थापना 1950 में हुई है, 1950। और यहाँ पर आएगा 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950 में इंडियन नेवी की स्थापना की गई है। और यह अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? यह अपना स्थापना दिवस मनाता है 4 दिसंबर को, 4 दिसंबर, ठीक है ना। तो सबसे पहले बनाता है आर्मी, उसके सबसे लास्ट में कौन बनाता है? नेवी। अब इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय नई दिल्ली में ही स्थित है। और जो नेवी के चीफ हैं वो कौन है? तो इनका नाम है करमवीर सिंह, करमवीर सिंह, ठीक है। तो आपको किसी भी एग्जाम के लिए इनके बारे में इतनी ही जानकारी याद करनी है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह यानी IFFI, international film festival of India, ठीक है ना, international film festival of India के बावनवें संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो इसका जो बावनवां संस्करण है इसका आयोजन गोवा में किया जाएगा। जो इसका इक्यावनवां संस्करण था उसका भी आयोजन गोवा में ही किया गया था, ठीक है। चलिए फिर हम इसमें जो केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर हैं, इन्होंने इस बात की घोषणा की है, क्योंकि ये जो फिल्म महोत्सव होता है यह गवर्नमेंट के द्वारा कराया जाता है। तो जो गवर्नमेंट के मंत्री हैं अनुराग ठाकुर, इन्होंने इसकी घोषणा की है। हम इस संस्थान के बारे में जान लेते हैं, IFFI यानी international film festival of India. तो ये एक संस्थान भी है और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका मुख्यालय गोवा में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अभ्यास टारगेट व्हीकल का सफल परीक्षण किसने किया है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो यहाँ पर छोटा सा आपको उपकरण नजर आ रहा है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है अभ्यास।
तो ये जो अभ्यास नाम का टारगेट व्हीकल है, ठीक है ना, यानी इसका जो इस्तेमाल है वो टारगेट को भेदने में किया जाएगा। तो ये जो अभ्यास है इसका सफल परीक्षण किसने किया है? तो इसका सफल परीक्षण किया है डीआरडीओ ने, यानी defence research and development organisation ने। और इसको किसने बनाया है? देखो वर्तमान में डीआरडीओ की बावन लैब्स हैं, बावन प्रयोगशालाएं हैं। उनमें से इसकी एक प्रयोगशाला है बेंगलुरु के अंदर, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम क्या है, इसका नाम है एडीई, यानी एडीई का मतलब वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान, ठीक है ना, वैमानिकी विकास प्रतिष्ठान। तो उसने इसको बनाया है, ठीक है। और ये जो टेस्टिंग है, यह टेस्टिंग कहाँ पर की गई है? यह टेस्टिंग की गई है A T R, I T R यानी integrated integrated testing range Odisha. तो ये एक दूसरी लैब है डीआरडीओ की, आईटीआर एक दूसरी लैब है डीआरडीओ की। तो इसने इसका परीक्षण किया है और बनाया किसने है? एडीई ने, यानी वैमानिकी विकास परीक्षण। ये वाली जो लैब है यह कई बार जो है बहुत बार क्वेश्चंस में आती है, तो आप इसको याद कर सकते हैं कि ओडिशा के चांदीपुर में यह वाली जो लैब है आईटीआर, इसने इसका परीक्षण किया है। चलिए डीआरडीओ के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी और साथ ही साथ में जो नासा है, जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, उसकी भी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में ही हुई थी। इसके संस्थापक कौन है? अविनाश चंद्र, और इसके अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी। और डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में इसमें बावन प्रयोगशालाएं हैं। और जो आईटीआर है वो कहाँ पर स्थित है? यह चंडीगढ़, यह चांदीपुर ओडिशा में स्थित है। छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? ठीक है ना, राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप। तो ये जो चैंपियनशिप होने वाली है इसमें बहुत सारे खेल होंगे, जैसे कौन-कौन से खेल होने वाले हैं इसमें, जैसे कि दौड़ हुई, तो इसमें इस तरह के खेल होने वाले हैं। और ये जो चैंपियनशिप है इसकी मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो इसकी मेज़बानी करेगा नागालैंड राज्य। तो जो नागालैंड राज्य की संस्था है जिसका नाम क्या है? नागालैंड नागालैंड एथलेटिक्स एसोसिएशन, तो वो इसकी मेज़बानी करेगी, ठीक है ना। जो भी उसका काम काज है वो ये करने वाली है। चलिए 2021 BNP Paribas open tennis tournament, देखिए BNP Paribas open tennis tournament, तो ये जो टेनिस टूर्नामेंट है इसमें पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जो टूर्नामेंट है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है, सबसे पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो इसका आयोजन किया गया है कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया अमेरिका के अंदर।
ठीक है, और इसमें जो पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है, यानी मेंस सिंगल, तो इसका खिताब जीता है कैमरून नोरी ने। और महिला सिंगल का खिताब किसने जीता है, तो इनका नाम है पोला बडोसा, ठीक है ना, पोला बडोसा। चलिए, जो पुरुष एकल हुआ है इसका इस साल सत्ताईस सैंतालीसवां संस्करण हुआ है और जो महिला एकल हुआ है इसका इस साल बत्तीसवां संस्करण हुआ है। इनके संस्करण अलग अलग हैं क्योंकि जो यहाँ पर ये जो यहाँ पर ये जो जगह है यहाँ पर सबसे पहले पुरुषों को खिलाना शुरू किया गया और उसके कुछ साल बाद महिलाओं को भी यहाँ पर खिलाना शुरू किया गया। तो इस तरह से जो पुरुष एकल हुआ है इसका सैंतालीसवां संस्करण है और ये जो महिला एकल हुआ है इसका यहाँ पर बत्तीसवां संस्करण हुआ है, ठीक है ना। ये आपको याद नहीं करने हैं, फिलहाल आपको ये जो दो नाम है आपको ये याद करने हैं। जेम्स पैटिंसन किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्होंने हाल ही में संन्यास लिया है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हैं ऑस्ट्रेलिया के बॉलर जिन्होंने हाल ही में संन्यास लिया है। बंदुला वर्णपुरा, बंदुला वर्णपुरा किस देश के पहले टेस्ट कप्तान हैं जिन्होंने जिनका निधन हो गया है? तो देखो ये हैं श्रीलंका के पहले टेस्ट कप्तान और इनका हाल ही में निधन हो गया है, ठीक है ना। जो श्रीलंका ने पहला टेस्ट खेला था वो कब खेला था? उन्नीस सौ बयासी के अंदर। तो उन्नीस सौ बयासी के अंदर जो श्रीलंका ने पहला टेस्ट मैच खेला था तो उसकी कप्तानी किसने की थी? बंदुला वर्णपुरा ने, और इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। किन चार देशों ने चतुर्भुज आर्थिक मंच, चतुर्भुज आर्थिक मंच शुरू करने का निर्णय लिया है? चतुर्भुज यानी कि क्वाड। तो ये जो देश हैं ये एक नया क्वाड ग्रुप बनाने वाले हैं, क्वाड ग्रुप, ठीक है। तो क्वाड ग्रुप बनाने वाले हैं, तो इसमें कौन-कौन से चार देश हैं इनका नाम हमें बताना है। देखो एक तो क्वाड ग्रुप सबसे पहले आपको ये याद करना है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है अमेरिका, ये वाला देश कौन सा है, ये है अमेरिका, ये है ऑस्ट्रेलिया, ये है इंडिया और ये है जापान। तो इस तरह से ये चार देश हैं। तो ये जो क्वाड ग्रुप है इसकी स्थापना सबसे पहले की गई थी और ये जो क्वाड ग्रुप है यही मालाबार अभ्यास करते हैं, ठीक है ना। मालाबार जो अभ्यास होता है वह इन चारों देशों के बीच में होता है। और कुछ दिन पहले अफगानिस्तान में शांति लाने के लिए एक नए क्वाड ग्रुप की स्थापना की गई थी अफगानिस्तान में, क्योंकि यहाँ पर तालिबान का शासन हो गया है। तो अफगानिस्तान में जो है शांति लाने के लिए एक क्वाड ग्रुप बना था जिसमें ये चार देश थे, ठीक है। आप इनका नाम याद कीजिए। और अब एक नया ग्रुप बना है, वो किसके लिए बनाया गया है? यह बनाया गया है आर्थिक यानी जो है अर्थव्यवस्था में सहयोग के लिए। तो इसमें चार देश हैं, भारत, अमेरिका, इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है ना। आप इन चार देशों का नाम भी याद कर सकते हैं।
ठीक है, आर्थिक सहयोग के लिए, यानी जीडीपी वगैरह, इस तरह से जो बिजनेस होता है, बिजनेस में एक दूसरे का साथ देने के लिए। देखिए किताब है, किताब का नाम क्या है? The stars in my sky. तो आप इसको शॉर्ट में याद कर सकते हैं, the stars in my sky. तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस पुस्तक के लेखक हैं दिव्या दत्ता। ठीक है ना, ये एक भारतीय अभिनेत्री भी हैं। तो इन्होंने अपने जीवन के बारे में ही इस किताब में बताया है। ठीक है ना, भारत ने किस महीने में 100 करोड़ कोविड नाइन्टीन टीकाकरण पूरा किया? ठीक है, ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। तो India counting down to one billion doses, तो यानी जो है भारत ने एक बिलियन डोज पूरे कर लिए हैं, यानी 100 करोड़ कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण पूरा कर लिया है। और ये जो भारत ने आंकड़ा है यह कब छुआ है? यह 21 October 2021 को यह आंकड़ा भारत ने पार किया है। ठीक है, तो आप इसकी डेट भी याद कर सकते हैं, 21 October. अब यहाँ पर ये जो 100 करोड़ टीकाकरण हुआ है, तो 100 करोड़ यहाँ पर वैक्सीन लगाई गई हैं और 100 करोड़ जो वैक्सीन लगी हैं ये लगभग 70 करोड़ लोगों को लगी हैं। 70 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगी हैं, क्योंकि ऐसे है कि कुछ लोगों ने दो वैक्सीन लगवा ली हैं, तो टोटल तो मिलाकर के वैक्सीन कितनी हुई है? 100 करोड़, और उनमें से जो है 70 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन किया जा चुका है। ठीक है, इस फैक्ट को आप याद कर सकते हैं। भारत ने यह आंकड़ा छिहत्तर दिन में छुआ है। संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो यूनाइटेड नेशंस दिवस कब मनाया गया है? तो यह दिवस मनाया गया है 24 October को। और क्योंकि 24 October को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 October 1945 में। तो इसी की वजह से ही 24 October को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और इसकी स्थापना क्यों हुई थी? क्योंकि देखो 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। 1945 में क्या हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, और भविष्य में ऐसा युद्ध दोबारा से ना हो, तो इसी की वजह से ही संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई थी। अब चलिए हम इसके बारे में जान लेते हैं, यूनाइटेड नेशंस के बारे में। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 October 1945, और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है। और इसके महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, आपको इनका नाम याद करना है। तो चलिए फिर दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।